हेलो एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे चैनल यानी कि ABHISHEK KI KNOWLEDGE में। तो गाइस आज की video में बात करने वाला हूं मैं SOL open book exam May 2021 की, जो होने जा रहे हैं आपके 3rd year के annual mode students की। तो गाइस आपको पता ही होगा अब आपके ओपन बुक एग्जाम होने जा रहे हैं, उसकी जो Datesheet है वो रिलीज कर दी गई थी, फाइनल Datesheet, और मैंने उस पर एक video भी आपकी बना दी थी, अच्छे से Datesheet को समझाया भी था मैंने हर एक सब्जेक्ट की, और आपकी मैंने एक video बनाई थी आपको 80 प्लस कैसे स्कोर करना है ओपन बुक एग्जाम के अंदर। और अभी तक बाकी आपकी गाइडलाइंस वाइडलाइंस तो नहीं आई हैं, लेकिन जो ओपन बुक एग्जाम की Front Sheet है और आपको कौन सी शीट चुननी है वो मैं आज आपका क्लियर कर दूंगा। Front Sheet पे आपको क्या क्या लिखना है मैंने खुद अभी अभी शीट बनाई है, और आप ये देख सकते हो जो ये video है इसकी जो मैं शूट आउट भी है वो भी मैं अपने टेरिस पे कर रहा हूँ, छत पे आके। तो आप इसीलिए ताकि आपको जो शीट है वो एकदम अच्छे से दिखाई दे और क्या क्या लिखना है आपको, ये आपका जो डाउट है वो क्लियर हो जाए Front Sheet के ऊपर, ठीक है। तो चलिए video की शुरुआत करते हैं, बिल्कुल भी देर ना करते हुए आज की video में बात करने वाले हैं Front Sheet के ऊपर। तो ठीक है, आपको सबसे पहले मैं ये दिखा देता हूँ किस प्रकार की जो शीट है वो यूज करनी है ओपन बुक एग्जाम के अंदर। तो देखिए गाइस जो आपको ये शीट है ये देखने को मिल रही होगी, देखिए ये एक ब्लैक, देखिए ब्लैक लाइन वाली शीट है, एक शीट है, एक ब्लैक प्रैक्टिकल शीट है आपकी, ठीक है। एक तरफ लाइन वाली, एक तरफ ब्लैक लाइन वाली, आपको यही शीट यूज करनी है। इसका दस रुपए का पूरा पैकेट जो है वो आपको पड़ जाता है, ठीक है। दस रुपए का पूरा पैकेट ही आपको इसका पड़ जाता है, ठीक है। इसके अंदर बीस पेज होते हैं और ये आपकी काफी मदद करेगी, ठीक है। यही सबसे बढ़िया शीट है मेरे हिसाब से अगर आपको ओपन बुक एग्जाम देना है, ठीक है। आप देख सकते हैं ब्लैक लाइन वाली है, एक तरफ लाइन वाली, एक तरफ ब्लैक लाइन वाली। इससे क्या होगा कि दूसरी तरफ जो होगा, जो आपकी लिखावट होगी वो छके छपेगी भी नहीं दूसरे पेज पे, जिससे आपका फिर नंबरों पे इंपैक्ट पड़ सकता है, ठीक है। तो आपको इसी तरह की शीट यूज करनी है ओपन बुक एग्जाम के अंदर, और सबसे बढ़िया शीट होती है यही, ठीक है। तो आपको इसका ध्यान रखना है। अब बात कर लेते हैं जो आपको इस शीट पे लिखना क्या क्या है ओपन बुक एग्जाम के अंदर, ठीक है। देखिए आपको मैंने जो ग्यारह चीजें हैं टोटल, यहाँ पे मैंने ग्यारह चीजें लिख रखी है। देखिए आपको गिनवा भी देता हूँ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, ठीक है। तो ग्यारह चीजें आपको, देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे अपनी एक शीट ले लेनी है, उस पर सबसे पहले अपना नाम लिखना है, ठीक है। अपना नाम लिख देंगे यहाँ पे, आप अपना सामने नाम लिख देंगे। फिर जो भी आपका एग्जामिनेशन रोल नंबर होगा जो आपको एडमिट कार्ड पे दिया जाएगा आपको वो लिखना है यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद आएगा आपका SOL रोल नंबर, ये वैसे मांगा नहीं जाता लेकिन फिर भी आप इसको लिखिएगा। SOL रोल नंबर आप अपना यहाँ पे लिख देंगे, ठीक है। फिर आपका आएगा ईयर और मोड आपको, ठीक है। आपको क्या करना है, 3rd year annual mode लिख देना है यहाँ पे। पहले आप 3rd year लिख देंगे, उसके बाद Annual mode, ठीक है। कॉलेज नेम में आपको क्या करना है, SOL लिखना है और कुछ भी नहीं लिखना है यहाँ पे, सिर्फ SOL, ठीक है। प्रोग्राम नेम में जो भी आपका कोर्स होगा आप उसका यहाँ पे नाम लिख देंगे, जैसे B honours political science, B honours English, ठीक है, बी ए प्रोग्राम है, बी कॉम प्रोग्राम है या फिर बी कॉम ऑनर्स है, जो भी आपका प्रोग्राम है आप वो लिख देंगे। पेपर टाइटल में आपका जो भी जिस दिन उसका जिस सब्जेक्ट का एग्जाम है आप उसका नाम लिखेंगे, ठीक है। जिस भी सब्जेक्ट का आपका एग्जाम होने जा रहा है उसका आप नाम लिख देंगे यहाँ पे। यूनिक पेपर कोड आपको जो क्वेश्चन पेपर पे होता है तब मिलता है, ठीक है। आप यूनिक पेपर कोड आपको जब क्वेश्चन पेपर डाउनलोड कर लेंगे आप, जो ऑफिशियल पोर्टल आएगा आपका SOL का, वहां से आपको मिलेगा यूनिक पेपर कोड, या फिर जो अब आपका एडमिट कार्ड आ जाता है वो क्वेश्चन जो आपकी उसमें Datesheet होती है उसमें भी मेंशन होता है यूनिक पेपर कोड, आप वहां से भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो फिर आता है आपका date and time of examination, आपको इसका ध्यान रखना है, ठीक है। डेट जो भी होगी आपकी, जिस दिन आपका एग्जाम है वो लिखना है, और टाइमिंग आपकी सबकी अलग है तो टाइमिंग आप देख लीजिएगा, ठीक है। जो भी आपकी टाइमिंग होगी आपको उस हिसाब से टाइमिंग यहाँ पे लिखनी है। ये हवा ज़्यादा चल रही है इस वक्त। और बाकी फिर ईमेल आईडी आपको लिख देनी है अपनी। खैर ये ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर बिल्कुल भी कंपलसरी नहीं है, ये मैंने आपकी मान लीजिए कोई दिक्कत है तो शायद वो आपको कॉल कर ले, वैसा ऐसे वो कुछ करने वाले नहीं है, फिर भी आप जिन चीज़ों को अपनी तसल्ली के लिए लिख सकते हैं, ठीक है। ये बाकी नौ चीज़ें तो आपको मैंडेटरी है, लिखनी ही पड़ेंगी। बाकी ईमेल आईडी आप चाहें तो लिख सकते हैं, मोबाइल नंबर आप चाहें तो अपना लिख सकते हैं, ठीक है। फिर आखिर में आपको शीट के एक इस तरह से अपना साइन कर देना है, ठीक है। तो ये होगी आपकी front sheet open book exam May 2021 के लिए। एक बार और दिखा देता हूँ आपको अच्छे से, यहाँ से देखिए दूर से, तो उम्मीद करता हूँ आपको अब अच्छे से दिख भी रहेगी, ठीक है। तो ये आपकी शीट रहेगी ओपन बुक एग्जाम मई 2021 के लिए। आपको इसी तरह की शीट जो है वो यूज करनी है। दस रुपए का इसका पूरा पैकेट आपको मिल जाता है, बीस शीट होती है इसके अंदर, दस रुपए के अंदर, ठीक है। आपको एक शीट में आप अपना एक पेपर या फिर दो, दो शीट में आप अपना एक पेपर आराम से क्लियर कर सकते हैं बीस रुपए के अंदर, ठीक है। तो आपका काम बन जाएगा। बीस रुपए में आपको चालीस शीट मिल जाएंगी और चालीस शीट एक पेपर के लिए तो बहुत कम मुश्किल ही इसे आप लोग भर पाएंगे, इतना तो मैं भी जानता हूँ, ठीक है। और बाकी अब आने वाली वीडियोस में जैसी आपकी गाइडलाइंस आएंगी हम उनको ब्रीफली डिस्कस करेंगे, ठीक है। आपकी जो जो गाइडलाइंस आएंगी ओपन बुक एग्जाम में 2021 के लिए, वैसे तो गाइडलाइंस मेरे को अभी से पता है, मैं बता सकता हूँ क्या क्या आने वाली है, लेकिन फिर भी जब तक ऑफिशियल गाइडलाइंस नहीं आ जाती उसका वेट करते हैं। आपके एग्जाम जो है वो पंद्रह मई से होने जा रहे हैं, तो अपनी तैयारी शुरू कर दीजिए। आज Front Sheet पर हमने डिस्कस कर लिया आपको क्या क्या लिखना है। बाकी और भी आपका कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, उस पर मैं पहले video बना दूंगा अगर आपको लगता है वो ज़्यादा जरूरी है वो जानना आपके लिए, ठीक है। और बाकी आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा के रखिएगा। प्लीज़ अपने अभिषेक भाई को सपोर्ट करें यार। देख लीजिए टेरेस पे आप लोगों के आके, आ, आके video बनाइए, आप लोगों के लिए कितनी धूप देने के लिए पड़ी है, ये देखिए आप पूरा देख सकते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको video पसंद आई होगी। video को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। इंस्टाग्राम पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, इंस्टा आईडी का लिंक नीचे video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, और उन दो video को भी जाके जरूर देखिएगा। आपने Datesheet मैंने अच्छे से समझाई है। तब तक के लिए धन्यवाद, आपका दिन शुभ।